आज हम योगदर्शन के पहले पाद के चालीस में सूत्र पर चर्चा कर रहे थे उसी के भाष्य को देखेंगे और थोड़ा सा भाष्य हमने पिछली कक्षा में पढ़ा था आज हम उसका अगला जो भाग है उसे पढ़ेंगे चालीस में सूत्र से पहले जैसा कि मैंने आपको पहली भी बताया था चर्चा चल रही है अपने चित्त को कैसे रोका जाए उसमें बहुत सारे उपाये महर्शी पतंजली जीने बताएं हैं और सब उपायों को बताकर अंतुमें कह दिया यह था भी मतद ध्यानाजबा जैसी आपकी सुविधा हो जिसमें आपको सरलता हो जो आपको बहुत अधिक अपील करती हो आप उस तरीके को उस उपाय को अपना करके चित्त को रोक सकते हैं एकागर कर सकते हैं फिर उससे होगा क्या तो कहा परमानू परम महत्व अंतो अस्य वशी का रहा दो काम होंगे एक त को समझने में बहुत अधिक कठिनता आती है कारण क्योंकि वो सूक्षम है बहुत जल्दी समझ में नहीं आ रहा है दूसरा परम महत्व अर्थाज जो बहुत अधिक बड़ा विशय है थूल विशय है नहीं समझ में आ रहा है कई बार छोटी बात समझ में नहीं आती बहुत मोटी सी बात बताएं कि भाई समय पर जाने से विद्या आती है अब लोगों को यही समझ में नहीं आएगा समय पर विद्या ले जाने से विद्या आती है देर से जाएंगे तो विद्याने से मना कर देगी वो अपने तर्क लगाने लगेंगे पर बात बड़ी मोटी स समझ में नहीं आती इसी तरह से जो प्रकृती के तत्व है बहुत सूक्ष्म है उस पर भी ध्याने कागर नहीं होता जो बहुत स्थूल है उन पर भी ध्याने कागर नहीं होता मैंने परसों भी आपको बताया था जिस तरह से एक छोटा बिंदू है उस पर ध्याने कागर करें नहीं होगा इधर उदर भठकेगा और जो एक बड़ा सा कोई वस्तू है उस पर पूरे पर एक साथ फोकस करें नहीं होगा एक एक चीज पर धियान जाएगा पूरे पेड़ को एक साथ देखेंगे तो नहीं होगा कभी फल पर दिरिष्णी जाएगी कभी पत्ते पर जाएगी पूरे को एक साथ देखते रहना बिना किसी एक वस्तुपा दिहने का ग्रिकिए तो ऐसे पूरे की एक साथ जानकारी वो भी बड़ी कठिन है क्योंकि परसपर तार्थम में बठाना पड़ता है अब पूरे पेड़ को एक साथ जानना है तो पेड़ की छोटी- प्रक्ष्मता का जो अंतिम पैमाना है वो है परमानू प्रकृति का वहां तक हमारी एक आगरता होती है और स्थूल वस्तुपों में जो सबसे स्थूल हो सकता है वहां तक भी हमारी पहुंच हो जाती है एवं इस प्रकार ताम उभईीम कोटीम अनुधावतो यो अस्य बहुत अच्छा समझने लायक है यह पंक्ती समझने लायक है कि एवं इस प्रकार से जब हम बहुत सूक्ष्म से सूक्ष्म विशय में अपने मन को एक आगर कर लेंगे और बड़े स्थूल से स्थूल विशय में भी मन को एक आगर कर लेंगे तो यह उभईीम कोटीम दोनो प्रकारों में अनुधावता है दोड़ते हुए जो हमारा चित है दोनों विशयों में जो हमारा चित अनुधावता पीछे पीछे दोड़ रहा है माने पहले वस्तु है उसके बाद हमारा चित है वो चित दोनों वस्तुओं में एकागर होने का प्रयास कर रहा है उनके पीछ हावतहर शर्ब्द का प्रियोग बहुत अच्छा किया। सिखा पाते हैं तो ये जो मन में धारणा है ना अजी उनके लिए आसान है उसके लिए तो ठीक है उसका माहल ही ऐसा है उसके लिए ठीक है क्योंकि उसके संस्कार ऐसे हैं ये सब कहने की बाते होती है नहीं तो हर चीज के पीछे दोड़ना पड़ता है हर लक्ष को पाने के ल बहुत परिश्रम किया है मेहनत की है तब जाकर के उसे कुछ मिला है मैं एक अजमेर में हमारे यां है डॉक्टर रहते हैं डॉक्टर सतीश्वर्मा जी तो मैं वह होमेपैथी के बहुत अच्छे चिकितसक हैं उनसे थोड़ी ओशधी लेने के लिए गया था उन्होंने अपन रिक्तिगत रूप में उन्होंने हमेपैथी की पुस्ता के पढ़ी और पढ़कर के लोगों को दवाई भी दिया करते थे जब कोई सीजनल बुखार वगएर आया करता था उन्होंने बीच में ही रेटायर्मेंट के पांच साल पहले ही उन्होंने अपनी नौकरी जो सेवा साथ छोड़ दी लोगोंने समझाय क्यों छोड़ रहे हैं सेवा भी पांच साल बचे हैं रेटायर्मेंट में आपका जीवन सुरक्षित हो जाएगा बोले नहीं मेरा विशह मस्तिश्क कहीं और लगा हुआ है और जब कहीं और लगा हुआ है तो मैं अपने बच्चों के सा अभी हम उनसे मिलने गए थे क्योंकि ओशनी लेने के लिए माता जोत्सना जी के बहुत अच्छे परीचित है क्योंकि डॉक्टर धर्मवीर जी के मित्र रहे हैं तो उन्होंने मुझे एक बात कहीं जो मुझे हर जगा लगभग लगभग एक जैसी सुनने को मिलती हैं प्रेर सबसे अच्छा जो परिणाम उसने दिया है – वो हमें बिल्कुल दिखाई रही देता है जब भी कोई व्यक्ति कुछ उन्नती करता है तो उस उन्नती के पीछे अनुधावत हा, दोड़ना पड़ता है, अब हमें लग रहा होगा कि परमानू तक पकड़ बना सकते हैं हम अपनी, ये दुनिया की सबसे स्थूल से स्थूल विशाय वस्तु तक अपनी पकड़ बना सक कैसे संभव हैं संभव हैं बस अनुधावत पीछे दोड़ना पड़ेगा बिन दोड़े ऐसे बैठे बिठाए कुछ नहीं मिल सकता मुझे एक छोट इसी पंक्ति याद आ गई घटना याद आ गई पता नहीं कितनी आप लोगों के काम की रहेगी और इस विशा से संबंधित रहेगी एक पुस्तक मैं बड़ी चर्चा करता हूं उसकी पुस्तक लिखे जीत आपकी हिंदी में है अंग्रेजी में यू कैन विन शायद आप परिचित होंगे उससे शिवखेडा जी की लिखी हुई है और मैंने जब गुरकुल में पढ़ता था उस समय उस पुस्तक को लिए उस वक्ति ने प्रशन किया जी आप ये जो इतनी उन्नती पर खड़े हैं आज आप हमें बता रहे हैं कि जिवन में उन्नती करने के लिए ऐसा करना चाहिए ऐसा करना चाहिए इतनी मेहनत करनी चाहिए जितने सफल आप हैं उतना सफल अगर मैं बन जाओं तो मैं कु तुम्हारी प्रक्रिया गलत है, तुम कह रहे हो कि मैं इतना सफल बन जाओं तो मैं कुछ भी कर सकता हूँ, इसको पलटी है, मैंने कुछ भी किया है, तो मैं इतना सफल बना हूँ, तुम परिणाम पहले सामने रख रहे हो, काम बाद में सोच रहे हो, मैंने उल्टा किया है, मैंने काम पहले किया है परिणामबाद में मिला है और इस दुनिया में जितने लोग हैं उन्होंने अपने लक्षे को पाने के लिए कुछ भी किया है तब उन्हें मिला है हम क्या सोचते हैं सफल व्यक्ति को देखकर अच्छा अगर ऐसा मुझे मिले न तो इसके लिए तुम् तो इसलिए अनुधावता है, दोड़ना पड़ता है, एक दो दिन, एक दो हफ्ते महीने का काम नहीं है, लंबे समय तक लगातार अभ्यास करना पड़ता है, इसलिए जितने पीछे अभ्यास लिखे हैं सूत्रों में, वो अभ्यास से पहले सबसे पहले एक बात कही गई थे, उन्होंने काता, अभ्यास और वईराग्य ये दो चीज़े हैं, लेकिन अभ्यास के बाद में जो सूत्र लिखा था, वो बहुत ध्यान देने योग्य था, उन्होंने काता, सतुदीर घकाल, नेरंतरिय, सतकारा सेवितो द्रढ़ों में, जिस अभ्यास की हम चर्चा कर रहे जिन अभ्यासों के बारे में हम बताएंगे, उन्हें कब तक करना, पहले ही एक शब्द डाल दिया उन्होंने, सतुदीर घकाल, लंबे समय तक करना पड़ेगा, एक दो दिन में सफलता पाने की इच्छा करें नहीं होगा, संभभ भी नहीं है, निरंतरिय, निरंतरता बना छोड़ देते हैं, पता नहीं होता है, संशे ही मन में अभी जमा हुआ है, श्रद्धा ही नहीं है, नहीं होगा, तीन चीज़ें आवश्यक हैं, लंबे समय तक करना, निरंतरता से करना, और श्रद्धा सही पूरे विश्वास के साथ, और अपना पूरा पुरुशार्थ ल उसमें पिरोई हुई होती है, एक दूसरी से जुड़े हुई होती है, श्री कृष्णी की बात हमें शायद न समझ में आती हो, अर्जुन की बात शायद हमें न समझ में आती हो, जब अर्जुन कह रहा है कि कैसे करूं, क्या करूं, आपने उपाये तो बता दिये हैं, लेक आपका अधिकार नहीं है इसलिए कर्म कर सकते हैं फल आप नहीं पा सकते अभी मैं PhD कर रहा हूँ तो PhD में जिस समय हम शोध करते हैं को it ं और सैंपल लेकर करके पता लगाते है कि इसका क्या परिणाम निकल रहा है कि तो तो वहां पर दो तरह की चीजे होती है हमारे सामने एक वो जो हमारे वश में होती है दूसरी जो हमारे वश में नहीं होती है हमारे वश में क्या चीज होती है अब मान लीजिए मैंने देखा कि दो चम्मत चीनी डालने से ये रिजल्ट निकलता है परिणाम मेरे वश में नही चीनी को घटा बढ़ा सकता हूँ कितना मीठा होगा उस पर मेरा वश नहीं है यह यह बात शायद आपको उतनी अपिल न करें और सरलता से लिए अब डॉक्टर होता है अब डॉक्टर जो है वह रोग पर क्या असर पड़ेगा यह उसके वश में नहीं है लेकिन वह दवाई घटा बढ़ा सकता है कितनी डालें 10 ml डालें 20 ml डालें कितनी वह इसको घटा बढ़ा सकता है और इससे क्या परिणाम निकल रहा है वह उसके वश में नहीं है परिणाम केवल नोट कर सकता है और कुछ नहीं केवल लिख सकता है जी यह परिणाम आया उसके वश में क्या है ये चीजें घटाना बढ़ाना, कितनी मात्रा में क्या डालना है, कितनी मात्रा में कम करना है, वो उसके वश में, परिणाम वश में नहीं है, परिणाम के वल नोट हो सकता है, लिखा जा सकता है, आप सोचे नहीं, मैं परिणाम को बदलूँगा तो ये दवाई बदल यह नहीं होगा आप इसको उल्टा भी तो अगर दो चीजें जुड़े हुए हैं वस्तू और वस्तू से निकलने वाला परिणाम तो अगर मैंने दवाई घटाई या बढ़ाई तो इधर परिणाम बदल गए तो क्या उल्टा भी हो सकता है कि मैं परिणाम बदल दू तो काम करना शुरू करते हैं इसलिए दुनिया के जितने भी बड़े सफल व्यक्ति रहे हैं हाला कि आज कल के जो मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं वो कुछ भी कह सकते हैं वो कह सकते हैं कि बड़ा लक्ष बनाईए बड़ा लक्ष होना चाहिए जीवन में पर वो पहले से कहते है कि आप इच्छा पहले रखिए इच्छा मतलब फल पहले तै कर लिजिए मुझे यह मिलेगा तब उसके लिए काम कीजिए गलत हैं आप मुझे इतना ही मिलेगा यह तैमत कीजिए लक्ष बड़ा बनाईए जिवन में आगे बढ़ने की इच्छा भी रखिए सब कुछ कीज मुझे ये मिलना ही चहाए, ये कभी मत्मन मिलाए, ये बहुत खतरनाख है, क्योंकि जो आप परिणाम आप पहले सोच लिया, तो उसके लिए क्या करना चाहिए ये पक्का नहीं पता आपको, अब हो सकता है जो करने हैं, उसके करने से कम या ज़्यादा मिल जाए, कम मिलेगा सहन नहीं होगा, जादा मिलेगा सहन नहीं होगा, कम मिलेगा विचलित होंगे, अधिक मिलेगा तो भी विचलित होंगे, तो प्रसंदता के मारे लोगों को बताएंगे समझ Which leaders अपने भीतर से डगमगा जाएंगे हम, क्योंकि हमने जो सोचा था उससे बहुत मिल चुका है इसलिए लक्ष बड़े बनाई है मुझे कुछ अच्छा करना है कुछ बहतर करना है उसके पीछे दोड़िये लेकिन जब दोड़ लगानी शुरू करें तो यह मत सोची इतना ही मिलना चाहिए इसलिए बहुत सारे उपाए हमने पढ़ लिए है आपके मन में भी आया होगा के बाद में छूट भी दे दी है बाखी जो आपको मन को अच्छा लगे वो उपाए अपना ली दिये तो आप हो सकता है प्रयास भी करें हो सकता है आप किसी विशय को लें शब्दस पर शुरू प्रसगंद संगीत के माध्यान से आप अपने मन को एकागर करने का प्रयास करें कर सकते हैं बहुत अच्छा है ठंडी ठंडी बहती हवा जोको को अनुभव करें और उससे ध्याने एकागर करें कर सकते हैं किसी भी तरीके Universal को अपना सकते हैं लेकिन पनाते हुए जब आप महीने भर तक करेंगे तो कुछ सकता है मन में आ जाए कुछ परिणाव नहीं निकला बेकार है सब निराश आ जाए मन में छोड़ दें आप उसको तब यह पंग्ति आपको याद कर लेनी चाहिए अनुधावता दौड़ना पड़ेगा जब दुनिया में सनातक की डिगरी तीन साल में मिलती है मेरे ख्याल से साधना जितना सुक्ष में विशय तो नहीं होगा सनातक की डिगरी तीन साल में मिलती है परासनातक होते होते पांच साल हो जाते हैं और अगर स्कुल मिला करके मैं बोलू तो कितने वर्ष होते हैं आपक तो प्लस दू तक करने के लिए बारा साल की पढ़ाई करनी पड़ती है पर पांच साल आगे परासना तक यानी कि प्रेजुएट करने तक लगते हैं तो बारास पांच सतरह वर्ष तो यहीBook गए सत्रह वर्ष में आप परासना तक पोस्ट्रेजुएट की डिग्री ले पाते हैं सोचिए सत्रह साल की प्रतीक्षा कुछ चोटी-मोटी चीज नहीं है जिस समय कक्षा 2 में पढ़ रहे थे आपने सोचा भी नहीं होगा कि मुझे परासना तक करनी है सोचा भी नहीं होगा इतना तो नौवी दस्वी में आकर के सोचते हैं बच्चे की क्या करना है इतना लंबे अंतराल के बाद आपको कुछ मिला योग तो शायद उससे सूक्ष में भी शाय है मैं कहता हूँ इतना नहीं कम से कम तीन चार साल पांच साल का धहर्य तो बहुत आवश्यक है और इतना अगर हमने धहर्य से उसके पीछे दोड़ लगा ली अनुधावता है पीछे पीछे दोड़ ली तो निश्चित सफलता मिलेगी और यही कह रहे हैं पंक्ति देखे पढ़िये गाई है एवं ताम उभाईम कोटीम अनुधावता है यह दोनों प्रकार के विशयों की तरफ यानि कि अभ्यास की तरफ दोड़ना अगर मन दोड़ रहा है तो यो अस्य अप्रतिगाता है फिर इसको जो बिना बाधा के जो गती मिलेगी सब परोवशीकार है उससे बड़ा वशीकार है उससे बड़ा नियंत्रन और कोई नहीं होगा अभी ये अप्रतिगात अर्थात बाधारहित बाधारहित मतलब अब बीच में रुकावट नहीं आएगी अगर लंबा भ्यास कर लिया है और किसी सूक्ष में विशय पर एकागरता लानी है तो बीच में रुकावटे नहीं आएंगे आप बैठे आपने प्रयास किया एकागरता लाने का आ गई एकागरता आप बैठे आपने प्रयास किया मैं जानतों नहीं यह काम कैसे हो रहा है आप थोड़ी देर बैठे आपको पता लगया इस तरह से हो रहा है कि कोई आपने पुस्तक सामने लिए और पलट्टी प्रारंभ की दस बीस प्रिश्ट तो यूही एक मिनट में याद करके दे दिए के लिए बता आप थोड़ी देर हर चीज़ पर विचार करेंगे मौसम कैसा था बारिश कैसी थी हवा कैसी चल रही थी मिट्टी कैसी यह पानी कैसा है सब कुछ इसकी देखभाल कैसी की गई है कोई परिवर्दन तो नहीं आया आपको एक दो मिनट लगेंगी जानकारी इकठी करने में क क्योंकि आप चीज़ों को इतना तो हमें पता चली ही जाता है और जानकर करके आप निरने तुरंदे देंगे ऐसा हुआ है इसलिए यह गड़बर हुआ है जैसे आप कंप्यूटर में डेटा डालते हैं वो रिजल्ट सामने रख देता है अप्रतिगहात कोई बाधा नहीं क्याते हैं अपने नियंत्रण में कर लें चीज़े हमारे वश में हो जाएंगे और परवशीकार को परवईराग्य भी कहा गया है क्योंकि वईराग्य की परिभाशा थी दृष्टानु श्रवी का विशय वित्रिश्ण से वशीकार संज्जा वईराग्य वशीकार को ही लालसा समाप्थ हो जाती है आप अपने अपने तरह का जीवन जी रहे हैं आपको लालसा होगी हर चीज़ की हमें भी है आपको भी होती होगी इच्छा होती होगी यह तो होना ही चाहिए और इसमें कभी आप अपने को स्वयम से जूट मत बोलिएगा कभी दूसरे से आप कुछ भी कहले। स्वयम से कभी मत कहिएगा ऐसा जैसे मान लिजी मैं योगदर्शन पढ़ रहा हूं आप योगदर्शन पढ़ रहे हैं अब कोई आप से पुछे आप योगदर्शन पढ़ रहे हैं जी हाँ पढ़ रहे हैं अच्छा फिर ये जीवन में आपके लालसा तो होनी नहीं चाहिए आप तो कह रहे हैं मुझे गाड़ी चाहिए और आप योगदर्शन भी पढ़ रहे हैं तो फिर हम थोड़े से conscious हो जात हूँ अभी तक चीजे जब मेरे पास आएंगी ऐसा भी नहीं कि बहुत धेरी कठा हो जाए मेरे पास लेकिन मेरी आवश्यक्ता कि वस्तों मुझे पता है और मैं ले रहा हूं कोई आकर कि मुझे टोकड़ आप क्यों ले रहे हैं आप तुझी योग पढ़ रहे हैं आपको कार्याले जाने में इतना समय लगता है या मैं इतना समय बचा करके इतना समय लोगों के लिए निकाल सकता हूँ अगर मेरे पास भी कोई गाड़ी आ जाए तो मुझे बर साथ में आपने ले ली गाड़ी घर खड़ी है हो सकता है आप बरसात में भी मन कर जाए नहीं आज तो भीगते हुए जाने का मन है लोग कहेंगे गाड़ी घर खड़ी आरे नहीं वो इतनी रुची नहीं है मेरी उसके प्रति क्योंकि आ गई है वश में जो चीज पास में होती उसके इकठी करने ही जरूरी है लेकिन एक आम आदमी के लिए सामान्य मनुष्य के लिए दो-तिन तरह के लोग संसार में होते हैं एक तो वो जो पहले ही समझ जाते हैं कि वस्तु मिल गई तो कितना लाब पहुंचाएगी पहले ही वैराग्य हो जाता है दूसरे वो जिने संसाइगे होता ही नहीं है जिनका पागल्पन और बढ़ता चला जाता है और विखषिज तवस्ता की इस्तितत पहुँच जाते हैं लेकिन जो मध्यम स्थिति के लोग होते हैं मध्यम इस्तिति लोगों को जो आगर वैराग्य तक पहुचना है है तो उन्हें एक उपाया अपना सकते हैं कि अपने को सिद्ध कीजिए मैं यह पा सकता हूं मैंने पहले भी आप लोगों से संभवत चर्चा की हुई इस विशह में कि जिस व्यक्ति के पास कुछ नहीं है वो कहे मेरे मुझे वैराग्य है मैं चाहता ही नहीं हूँ बात समझ में नहीं आती है और मैं छ त्यार करके दिखा यह फिर ले सकते हैं नहीं ले रहें हमें पता है यह व्यक्ति इतना बुद्धिमान है यह दिन में 12-13 घंटे काम करता है और यह इस वस्तु को पास सकता है यह ले सकता है मेरे जैसी गाड़ी चाहे तो अभी ले सकता है लेकिन फिर भी साइकिल से जाता अब उसकी बात समझ में आएगी है तुम वास्तों में त्यागी है आप वास्तों में स्वास्थे के प्रति जागरूख हो आप गाड़ी सच में इसलिए नहीं ले रहे हो ताकि प्रदूशन बचे और मेरे स्वास्थे में भी कोई समस्या ना आए इसलिए आप साइक्ल से जाते हो लेकिन अगर कोई सामाने साब एक्ति साइकिल से जायर वो कहे अरे मैं गाड़ी खरीदता है नहीं चाहूं तो खरीद नूँ नहीं उसकी बाद समझ में नहीं आएगी समझने लायक ही नहीं है तो इसलिए यह वशीकार है यह वाईराग्ये का सबसे बड़ा साधन है तो जब हम चीजों को जान लेते हैं इसको भी जान लिया सुक्ष्म से सुक्ष्म को भी जान लिया वहां तक भी हमारी पहुँच हो गई और स्थूल से स्थूल को भी जान लिया पहुँच हो गई अब सोचे किस विशह में हमें राग रह जाएगा नहीं रहेगा और जब ह खिलोने की प्रति राग जन्मा उसे भी ले लिया उसे भी खिल लिया अब एक नए खिलोने की प्रति राग जन्मा जितने खिलोने हो सकते हैं सबसे खिल लिया अब मन में क्या आएगा नहीं पिता जी खिलोने हो गए बहुत अब सीधे फोन चाहिए अब नहीं चाहिए यह से बात नहीं बनती हाला कि उम्र अभी भी छोटी है पर आपने देखा होगा अगर बच्चे छोटे-छोटे खिलोनों को उपयोग कर लें सब को कर लें अब छोटे खिलोने पर हाथ ही नहीं रखते अब चीज़े ओरिजिनल चाहिए उन्हें इसलिए जब हम सामान्य मनुष्य जो होते हैं और वो इतनी योग्यता अरजित कर लेते हैं कि चाहे जो ले सकें चाहे जो उपभोग कर सकते हैं तब उन्हें ओरिजिनल चाहिए अब दौर लगेगी ईश्वर की तरह अब ऐसा सुख चाहिए जो समाप्ति नहीं होता ये वस्तुओं को तो जानके दे समच होगी राजा को कभी अपने घर में सोने चांदी के बरतनों से राग नहीं होता लेकिन एक सामानने से व्यक्ति को सड़क पर पीतल का भी कोई चोटा सा अंगूठी मिल जाए वो उसको भी घर लाकर करके साफ करके दिखाता है दुकान पर जाए कि भाई यह देखना ज रखें हो सकता है कभी रखे ही हों कभी उपयोग ना करते हूं हो सकता है गहने रखें यह कभी उपयोग भी ना करते हूं जो चीज है पा चुके हैं या पास सकते हैं उसके प्रति अपने आप लगाव समाप हो जाता है मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि मैं जिस परिवेश स मैंने देखा है जिन चीजों को मैंने जाना है मैंने बहुत गहराई से अनुभव किया जो नहीं है उसके प्रती लगाव जो मिलती गई उसके प्रती लगाव समाप और हम कहते हैं कि देखो जो धनवान लोग होते हैं वो कितने अच्छे होते हैं वो जादा चोरी नहीं करते हैं अरे भैई चोरी इसलिए नहीं करते हैं उनके पास है गरीब इसलिए चोरी करता है उसके पास नहीं है गरीब इसलिए लालाई दिखाई देता है उसकी आँखों और सज्जन व्यक्ति है इसके अंदर इसके अंदर शिष्टाचार है दरसल वो शिष्टाचार इसलिए है कि जो व्यक्ति है उसके पास है बहुत सारा है तो शिष्टाचार ही बाकी बचा है अब जिसके पास नहीं है वो कहे का सिष्टाचार करेगा भूखा है तीन दिन से आ नहीं होगा उससे शिष्टाचार वो बिना भोजन मंत्र बोले खाएगा वो खाएगा जल्दी जल्दी खाएगा खाना चाहिए दो तीन रोटी शिष्टाचार कहता है वो साथ आठ खाएगा उसका सारा सिष्टाचार घराशाई हो जाएगा लोग कहेंगे शिष्टाचारी नहीं है कितनी इसके अंदर भूख है भूजन की ये कितना मतलब इतना भी ध्यान नहीं रख रहा कितना चाहिए कि और फिर हमारी जो यात्रा शुरू होती है वो किसी बड़ी चीज के लिए शुरू होती है, छोटी चीज़ों के प्रती लाल सा दिखाई नहीं देते, इसलिए जब हम किसी व्यक्ति को कहते हैं, मैं ये भी नहीं कहना चाह रहा हूं कि जो जिनके पास धर नहीं होता वो ऐसा भी नहीं है कि सारे के सारे लोग अच्छे ही होते हैं और मजबूरी में ही करते हैं दोनों तरह के लोग होते हैं ये सब संसकारों पर बात कर होती है धनवान भी अच्छे बुरे हो सकते हैं निर्धन भी अच्छे बुरे दोनों तरह के हो सकते हैं लेकिन अधिक तर जो व्यक और आप जो हम जो बाकी जो लोग मध्यमवर्ग ये दिखाने का प्रयास करते हैं कि जी देखो मैं तो ये भी दे देता हूँ, इसके प्रती भी मेरे मन में लालसा नहीं है, कोई बात नहीं, मैं भोजन भी बड़े आराम से करता हूँ, वो इसलिए क्योंकि हमारे पास है, इस कि हमें पहले ही पता चल चुका है, कुछ नहीं होने वाला, योग्य बनने, पर योग्यता होनी जरूरी है, वशीकार होना जरूरी है, इसलिए कह रहे हैं, अप्रती घात, अगर मेरी चीजों तक पहुँच है, तो वशीकार होगा, वो भी अप्रती घात पहुच, कोई रो पहुची नहीं है, तो वशीकार भी नहीं है, वशीकार नहीं है, तो लालाइत रहता है, इतना लालाइत रहता है, कि सडक से अगर एरपोर्ट दिखाई दे जाए, तो वह एक तक, मैंने देखा कुछ लोगों को, जब मैं ट्रेन से यातरा करता हूं, अज मेर से दिली जात और जो इसमें यात्रा कर चुके हैं वो आराम से बैठे हुए चलते रहते हैं अब आंपने लगते हैं यह सभय हैं यह इसभ प्यूता सभ्य शिकार अवशिकार लगाव राग वाईराग यह सब क्या है कहां तक आपकी पहँच है कहां तक नहीं है इस पर निर्भार करते हैं इसलिए वशीकार मैं कहा रहा हूँ कि पंक्तियां छोटे-छोटे शब्द हैं लेकिन हमारे व्यवहार को बड़ा विस्तार से समझाते हैं और हमें क्या बनना है इसको भी समझाते हैं आगे कहते हैं अगर वो वशीकार एक बार हो गया तो योगी का चित परिपूर्ण हो जाता है अधूरापन नहीं रहता बिलकुल है तद वशीकारात परिपूर्ण योगिन हचित्तम कमी क्या रहे गई जब सूक्ष्म से सूक्ष्म वस्तु तक मेरी पहुँच है स्थूल से स्थूल तक मेरी पहुँच है तो चित लबालब भर जाएगा और भरा हुआ पात्र कुछ लेने के लिए भटकता नहीं है संसारा है उसके पास सब्सक्ष्म अब उसे आवश्यक्ता है तो इस बात की कि बस इस प्रसनता को बनाए रखा जाए इस भरेपन को बनाए रखा जाए अगर ये वशीकार हो जाता है तो परिपूर्ण योगिन अभ्यास के लिए जो पूरी प्रक्रिया है उसकी आवश्यक्ता नहीं होती जैसे मुझे एकागरता लाने के लिए अekt प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है जैसे अब ही आज कल हम करते हैं ध्यान में बैठते हैं आसन को फिर करते हैं सबकर बें वो आवश्यक्त है आसन क मुझे बाद में फिर हम प्राणायां करतें तो हमारी प्रक्रिया है हमने पहले कि श्वास को रोका प्रत्याहार किया इंद्रियों को बाहर से हटाया धारना अर्थात अपने मन को एक स्थान प्रक्तिक आया फिर और बहुत सारे उपाय अपना है जो उपर हमने लिखें कोई भी आप उपाय जो हमें जादा अपील करता हो लेकिन अगर एक बार वशीकार हो जाता है तो फिर दोबारा से ये परिकर्म करने की आवश्यक्ता नहीं है ये प्रक्रि करके दवाई बताने की आवश्यक्ता नहीं पढ़ती जो नए नए होते हैं जो अभी अभ्यास ही कर रहे हैं जो प्रैक्टिस कर रहे होते हैं नए नए बच्चे एंबीबीएस एंबीएस तो मैं उनको क्या कहूं थोड़ा साही पढ़कर के और जब वो मतलब नजला है पैरसिटमोल यह दर्द हो रहा है जी पैरसिटमोल उनका थो मुझे नहीं पता लेकिन होमेपैथी में मैंने यह देखा है कितनी डेडिकेशन होती है उनमें एक जो मुख्ये चिकित सक्थ हैं वो बैठे होते हैं हमारे सतीश्वर्मा जी बैठे होते थे जब मैं जाता था कई बार उनसे मिलने के लिए बड़े सज्जन विक्ति हैं तो अभी तो वह ऐसे बैठ करके होस्पिटल में दवाई नहीं देते हैं अपने घर पर ही बुला लेते हैं तो उनके पास दो असिस्टेंट बैठे हुए होते थे वह कम से कम 10 मिनट तक सुनते थे विक् पर पूरी सूची निकालते हैं जी यह जादा आपील कर रही है ठीक है फिर यह दवाई इनको दो लेकिन जब आदमी चिकित सक वह समझाने के लिए कर रहे हैं अगर बात उनी से वह स्वेम उनको दवाई बतानी हो तो देखेंगे नहीं तुरंत बता देंगे आपको यह औ अभ्यास किया है कि उन्हें हर बार प्रक्रिया से गुजरने की आवश्यक्ता नहीं है वो सीधे दवाई बता सकते हैं ऐसे ही जब हम अभ्यास करते हैं किसी भी चीज का एकागरता का अभ्यास योगदर्शन का मुख्य विशय है तो एकागरता का अभ्यास हमें हर बार करन पड़ेगा लेकिन अगर वशीकार हो जाए तो अभ्यास नहीं करना है फिर आप सीधे एक आगरता को संपादित एक आगरता की स्थिति बना सकते हैं कब जब लगातार हम बहुत लंबे समय तक दीर्ग का नैरंतर्य और सतकारा से इन शर्टों का पानन कर रहे हैं तो तो नप अभ्यास कृतम परिकर्म अपेक्षते अभ्यास करने वाला जो परिकर्म है प्रक्रिया है वो दोबारा उसकी आवश्यक्ता हर बार नहीं पड़ती है तो यह जो कुछ पंग्तियां है दो पंग्तियां थी वैसे पर मुझे कुछ विशेश चीजे जो दिखाई दी समझ में आई वो मैंने आप लोगों के साथ साजह की इसके बाद में जो अगला सूत्र आएगा अब वो बताएंगे कि फिर मन की स्थिति क्या होती है और वो जो सूत्र है वो भी अपने आप में बड़ा प्रैक्टिकल बड़ा व्याधारिक है और उसे भी आपको मैं प्रयास करूं लेकिन जितना मैं कर सकता था मैंने अपनी तरफ से पूरा प्रयास किया फिर भी आपके कोई प्रश्न हो तो आप प्रश्न अवश्य रखिएगा और हमारी एक अध्यत्री है वो कह रही थी कि वो योगदर्शन के सूत्र